गर से कच्रा अलग ना होने के कारण हमें यहां बहुत तकलीब हो रही है हमी सबको जितने भी यहां वरकर कान करने वाले सबको बहुत परिशानी हो रही है आप लोगों को बहुत-बहुत महरबानी होगी कि आप घर से ही अलग-अलग करके अगर देंगे तो आपकी बहुत- कुछ ऐसा चीजी है जो आप लोग अलग करके नहीं देते जैसा कांच हो गया कांच का दुकड़े भी आप कचलेоловिय में दाल देते हैं और बच्चों के appreciate जिरे कांचब अगर करें भोटी में दाल देते हैं हरे डजबीन में गीला कच्रा यानि वेजिटेबल वेस्ट, नीले डजबीन में सूखा कच्रा यानि प्लास्टिक पेपर इत्यादी, सैनेटरी पैट्स, इंजेक्शन, कांच के टुकडे को हलक से ही दे, जिसके बाद गीले कच्रे का कंपोज बनाया जाएगा और सुके कच्रे को रिसाइकल कर देने बेज दिया जाएगा, आपके सईयोक से हम सच एवं सुन्दर अंडमान का दिल से एरादा रखते हैं।